चलिए अब एक और आपको दिलचस्प खबर बताते हैं, वो भी यूपी की ब्यूरोक्रेसी से जुड़ी हुई है, बहुत महत्वपूर्ण है। इसी महीने में सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यूपी के जो दोनों डिप्टी सीएम हैं, जो अपने विभागों को लेकर आए दिन गाए बगाए उनका दर्द छलकता रहता है, गाए बगाए सोशल मीडिया पे आवाज़ उठती है कि मतभेद हैं तीनों शीर्ष बड़े नामों में। उन विरोधाभासी खबरों और चर्चाओं के बीच एक नई खबर यह है कि आने वाले वक्त में दोनों डिप्टी सीएम के हिसाब से मनचाहे अफसर उनको दिए जाएंगे। यूपी की ब्यूरोक्रेसी में जो बड़े स्तर पर परिवर्तन हो रहा है, उसमें दोनों उप मुख्यमंत्रियों के भी विभागों का ध्यान रखा जाएगा। जो अभी तक ये शोर मचता था सोशल मीडिया पर कि भाई शीर्ष स्तर पर मतभेद बहुत गहराए, लेकिन अब वो मामला कयासों तक ही सीमित रहा, उसमें सच्चाई ज़्यादा निकली नहीं। वो शोर अब ठंडा पड़ चुका है। यूपी में शीर्ष स्तर पर जो राजनीतिक खींचतान की खबरें हैं, जो कामकाज को लेकर तनावपूर्ण माहौल रहता था, अब उसको आसान और सरल बनाने पर सहमति दिखाई पड़ने लगी है। चर्चा यह है कि दोनों डिप्टी सीएम को उनके हिसाब से नए प्रमुख सचिव अधिकारी दिए जाएंगे। ये अधिकारी बदले जा सकते हैं, जिसमें केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक, इन दोनों के लिए भी काफ़ी गुंजाइश है। इसके अलावा मुख्यमंत्री के कार्यालय में कुछ परिवर्तन भी हो सकते हैं, जिसमें कुछ अधिकारी पंचम तल में जाने की तैयारी में हैं। इस पर भी हम आपको प्रकाश डालेंगे। सबसे पहले बात आती है कि ब्रजेश पाठक के विभाग में उनके प्रमुख सचिव पार्थसारथी सेन शर्मा। पार्थसारथी सेन शर्मा के पास दोनों बड़े विभाग हैं, चिकित्सा स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा। उनकी छवि को देखते हुए सरकार कोई उनको और बड़ा विभाग देने जा रही है। चर्चा यहां तक है कि पार्थसारथी सेन शर्मा को मुख्यमंत्री कार्यालय में प्रमुख सचिव बनाया जा सकता है, क्योंकि एसपी गोयल के जाने के बाद वहां पर एक और प्रमुख सचिव की तैनाती की संभावना महसूस की जा रही है। चर्चा यह भी है कि दीपक कुमार भी पंचम तल में जा सकते हैं या उनको गृह विभाग से मुक्त किया जा सकता है। पार्थसारथी सेन शर्मा पहले भी मुख्यमंत्री के कार्यालय में एक बार रह चुके हैं और 2027 के चुनाव को देखते हुए सरकार ब्यूरोक्रेसी में काफ़ी बड़े फेरबदल कर रही है। जितेंद्र कुमार काफ़ी समय से संट पोस्टिंग पे हैं, किनारे किए गए हैं। हो सकता है कि उनको मुख्य धारा में कोई छोटा मोटा पद देकर कहीं समायोजित किया जाए।
इसी तरह से कुछ और भी अफसरों की सरकार खोज खबर ले सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात दोनों मुख्यमंत्रियों की है, जो लगातार ये बात उठती रहती है जिनके किसी न किसी कोने से कि अफसरों के नाते ठीक से वो काम कर नहीं पा रहे हैं। Power Center में ये जो कहानियां हैं, इनमें बहुत कुछ चीज़ें आने वाले सप्ताह में, वक्त में आप देखेंगे कि कहां-कहां कितने बड़े-बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। बस थोड़े दिनों का इंतजार है। वैसे यहाँ एक चीज़ महत्वपूर्ण हो जाती है कि नेता के पास समय कम होता है, मंत्री पाँच साल के लिए आता है, अफसर चालीस साल के लिए आता है। अफसर के सामने कई बार मंत्रियों को झुकना भी पड़ जाता है, क्योंकि उनके पास टाइम कम है, अपना काम कराना है, जनता के बीच माहौल भी बनाए रखना है, और दूसरा जो बैठा है सबका मालिक एक चीफ मिनिस्टर, उससे भी जाके हरदम शिकायत नहीं कर सकते, तो बीच का मध्यम मार्ग अपनाते हैं, भैया किसी तरह से गाड़ी चलती रहे। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि कई बार तो नेताओं को अफसरों से डरना भी पड़ता है, और अगर शीर्ष लेवल से उसको भरोसा हासिल हो गया तो मंत्री लाख कूदे चिल्लाएं, क्या फर्क पड़ता है, वो अपनी व्यवस्था में चलता रहेगा नियम कानून के मुताबिक। तो बीजेपी में देखिए एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि जैसे सरकारी नौकरी होती है वैसे बीजेपी के मंत्री हैं कि करते भी रहेंगे, छोड़ेंगे भी नहीं और तकलीफ भी बताते रहेंगे कि परेशानी भी बहुत है। तो ये एक इनबिल्ट समस्या बन चुकी है भाजपा की सरकार में। बहरहाल जाते जाते Power Center में मुनव्वर राना के आज इस हालात पर बहुत मौजू लाइनें हैं, वो शेर हैं, सुनिएगा कि इस इम्तिहान से सबको गुजरना पड़ता है और मेरी कहानी में हीरो को मरना पड़ता है। हमारे शेर समझना कोई मजाक नहीं जनाब, कच्चे कुएं में उतरना पड़ता है और सरकारी तंत्र भी तमाशा है मदार शाह का, यहाँ पे शेर को भी बकरी से डरना पड़ता है। नमस्कार।